जे PSC हो, जारखंट सचिवाले हो, जारखंट दरोगा हो या जारखंट टेट हो जारखंट के एक्जाम्स के लिए जन जाती की जो फैक्ट्स है वो बहुत इंपोर्टेंट है तो ने स्टुडेंट को खास कर ये कोशन उठता है कि सर कैसे कैसे कोशन पूछे जाएंगे तो कोशन कुछ ऐसे आएंगे उदाओं जन जाती के प्रमुख देवता क्या कहलाते है मूंडा मांकी साशन विवस्था किस जन जाती की है ओर्ची की लिपी किस जन जाती की लिपी है जारखंड में सबसे बड़ी आदीम जन जाती यानि की प्रिमिटिव ट्रैबल ग्रूप कौन सी है ताना भगत आंदोलन किस जन जाती द्वारा चलू किया गया था मूंडा गाओं के धार्मिक प्रधान को क्या कहते है किरिंग बापला किनका सरवाधिक प्रचलित विवा है तो नाम सुनके जो है विचलित ना हो पर चुकि ये जन जाती है तो कुछ इनके नाम जो हटके रहेंगे ही कुछ जो इनका सिस्टेम है वो हटके रहेंगे ही पर आप जब इसको पढ़ेंगे जानेंगे तो ये सारे question आपके लिए cake walk हो जाएंगे और आप इसमें से most of the cancers असानी से कर पाएंगे फिर एक सवाल और उठता है students के मन में कि sir जारखन में 32 अनुसूची जन जाती है scheduled tribe तो क्या सब को detail में जानना है तो जवाब है नहीं चार को detail में जाने संथाल नमबर वन पे है उराओं नमबर टू पे मुंडा थ्री और फोर पे हो यह हम population के हिसाब से बता रहे है और 32 में से आठ जन जाती जो है वो आदिम जन जाती है निकि primitive tribal group तो आपको यह जानना है कि वो कौन सी आठ primitive tribal group है और 32 में से इन चारों को आपको detail में जानना है संथाल को, उराओं को, मुंडा को और हो को और इन चारों का क्या detail में जानना है कि वो कौन से प्रजाती समू को बिलॉंग करते हैं जैसे आप संथाल की बात करेंगे तो उनका जो प्रजाती समू है वो proto-austreloid है उनकी भासाई समू क्या है उनका linguistic group क्या है तो जैसे संथाल का हम example लेके चल रहे हैं तो उनका जो linguistic group है वो ओस्ट्रिक है जो प्रमुख देउता है वो कौन से हैं तो संथाल का सिंग बोंगा सूर्य देउता को सिंग बोंगा के नाम से पुकारते हैं फिर उनका पंचाच सिस्टम को हम क्या कहते हैं तो उनके पंचाच सिस्टम को हम मांजी प्रगना सिस्टम कहते हैं उसमें आपको जानना है कि जो गाओं के प्रधान है उनको क्या कहते हैं जो उनके धार्मिक गुदू उनके मतलब मेन है नीचे हमने डिस्क्रिप्शन में संथाल जन जाती उडाओं जन जाती मुंडा जन जाती और उनके पंचायत सिस्टम का लिंक दिया है आप उन्हें देखें आपको बहुत helpful साबित होगा एक और जन जाती हम लेते हैं उडाओं उनकी प्रजाती समू क्या है उडाओं की उडाओं की प्रजाती समू है द्रविट समू भासाई समू भी सेम है द्रविट उनके जो प्रमुख देवता है उनको हम धर्मेश के नाम से जानते हैं उनकी जो पंचायत विरस्ता है उसको हम क्या कहते हैं पढ़ा पंचायत विवस्ता, उनका जो युवागुरी है, उसको हम धूमकूरिया कहते हैं, और उनका जो तिवार है वो भी सरहुल मनाते हैं, तो ऐसी आपको चारो जन्जाती को कवर करना है डिटेल में, और बाकी तो हमने बताया है कि जो आठ आदिम जन्जाती है, प्रेम मेश, मुंडा मांड की शाषिन विरस्था किनकी है, तो ये हो जन्जाती की है, जो की जार्खंट की चौती सबसे बरी जन्जाती है, ओल्ची की लिपी किस जन्जाती की लिपी है, तो ये संथालो की है, जो जार्खंट की सबसे बरी और भारत की तीसरी सबसे बरी जन्जा जार्खन में सबसे बरी आदीम जन जाती प्रिमिटिब ट्राइबल गूरूप कौन सी है तो इसके जोआब हो जाएगा माल पहाडिया ताना भगत आंदोलन किस जन जाती द्वारा चालू किया गया था तो जत्रा उराओं के द्वारा यानि कि उराओं जन जाती के द्वारा चालू किया गया था मूंडा गाओं के धार्मिक प्रदान को क्या कहते हैं पाहन कहते हैं और किरिंग बाप्ला किस जन जाती का सर्वाधिक प्रचलित विवा है तो ये है संथाल तो जब आप पढ़ेंगे तो ये सब चीज़ों पर आपको फोकस रखना है कौन सी प्रजात तो दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो अभी सब्सक्राइब करें शेयर करें और हम आपको प्रामिस करते हैं कि हमारे वीडियो देखके आपको एक्जाम में काफी हल्प मिलेगा तो फ्रेंड्स मेहनत होगी जीत होगी all the best and thank you